खेतों की उर्वरा शक्ति इससे निर्धारित होती है कि उसके अंदर कितना ह्यूमस है, और हम ये कह सकते हैं जो खेत की ताकत है वो ह्यूमस है। अब ये ह्यूमस बनने की जो प्रक्रिया होती है बहुत अलग प्रक्रिया होती है, बहुत जटिल प्रक्रिया होती है, और जो हम खेत में जैविक पदार्थ डालते हैं उसी से ये ह्यूमस बनता है, और जैविक पदार्थ और ह्यूमस में अंतर होता है। इस पर मैं एक वीडियो पहले बना चुका हूं, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि ह्यूमस बनता कैसे है, कौन सी ऐसी परिस्थितियां, कौन सी ऐसी हम सिचुएशन क्रिएट कर सकते हैं जिससे ह्यूमस अच्छा बने और हमारे खेत की फर्टिलिटी बहुत अच्छी रहे ताकि उत्पादन हमें अच्छा मिले। देखिए, जो ह्यूमस बनता है वो जैविक पदार्थों के डिकम्पोजिशन मतलब उनके अपघटन होने से बनता है। हम जो भी गोबर की खाद डालते हैं, कंपोस्ट डालते हैं, मुर्गी की खाद हो, केंचुए की खाद हो, फसल के अवशेष हो, तने हो, जड़ें हो, पत्तियां हो, कोई भी जैविक पदार्थ जो हम डालते हैं वो उस समय ह्यूमस के रूप में नहीं होता है, वो उस समय जैविक पदार्थ के रूप में है, वो उसको हम ऑर्गेनिक मैटर कह सकते हैं। ये ऑर्गेनिक मैटर है जो हम डाल रहे हैं। लेकिन जब ऑर्गेनिक मैटर अपना रूप बदलता है, उसका डिकम्पोजिशन होता है और काफी प्रोसेस के बाद वो ह्यूमस बनता है। तो ये एक बहुत डिफरेंस होता है ऑर्गेनिक मैटर और ह्यूमस में। तो आप कंफ्यूज मत होइए कि ऑर्गेनिक मैटर और ह्यूमस एक ही चीज है। जो हमने ऑर्गेनिक मैटर डाला, जो भी हमने जैविक पदार्थ डाले, ऑर्गेनिक मैटर, इसको मैं ओएम लिख रहा हूं, ऑर्गेनिक मैटर, इससे जो ह्यूमस बनेगा ये एक बहुत बड़ा प्रोसेस है। तो ये जैविक पदार्थ से ह्यूमस बनता है और इसमें बहुत साल लगते हैं। ये एक साल दो साल का प्रोसेस नहीं है या आठ दस साल का प्रोसेस नहीं है, इसको बनने में हजारों साल लगते हैं। तो हमारी मिट्टी के अंदर जो आज ह्यूमस बना है वो हजारों साल पहले बना होगा। तो ये आप ये मत समझिए कि हमने गोबर की खाद डाल दी वो ह्यूमस बन गया अगले साल, ऐसा नहीं होता है। क्योंकि जो ये प्रोसेस मैंने आपको लिखा ये एक बहुत बड़ा प्रोसेस है। इसमें क्या होता है, देखिए, जो जैविक पदार्थ हैं इनका पहले अपघटन होता है, मतलब डिकम्पोजिशन होता है, उससे नए पदार्थ बनते हैं, नए नए पदार्थ मिट्टी के अंदर बनते रहते हैं, उनका फिर पॉलीमराइजेशन होता है, बहुलीकरण जिसे हम कह सकते हैं, इंग्लिश में पॉलीमराइजेशन कहते हैं, आपस में वो पदार्थ जुड़ते हैं, सिंथेसिस होती है, नए नए पदार्थ बनते हैं और इसके बाद ये ह्यूमस बनता है। तो इसका मतलब कि ये जो प्रोसेस है ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन होना, उससे नए नए कंपाउंड सिंथेसिस होना, पॉलीमराइजेशन होना और ह्यूमस बनना, तो इसके, इसका मतलब जो हम ऑर्गेनिक मैटर डाल रहे हैं वो बिल्कुल कंप्लीटली चेंज हो जाता है। इसके जो पदार्थ होते हैं इसमें बिल्कुल भी वो पदार्थ नजर नहीं आएंगे। इसके अंदर हमने सेलुलोज है, हेमोसेलुलोज है, लिग्निन है, पत्ती के अंदर जो हमने डाला है वो बिल्कुल इसके अंदर नहीं होगा। इसके अंदर अब ह्यूमिक और नॉन ह्यूमिक बहुत तरह के पदार्थ बन जाते हैं। ह्यूमिक में ह्यूमिक एसिड बनता है, ह्यूमिन बनता है, फुल्विक एसिड बनता है। इसकी केमिस्ट्री देखें तो बहुत ही अलग होती है। तो इसके जो पदार्थ, जो इसके जो हम कह सकते हैं जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो ह्यूमस से बिल्कुल अलग होते हैं।
तो ये एक बड़ा प्रोसेस है, ये छोटा प्रोसेस नहीं है। ये मैंने आपको शॉर्ट में बताया कि ह्यूमस बिल्कुल अलग हो जाता है। अब ये होता किससे है, ये डिकम्पोजिशन किससे होता है और ये पॉलीमराइजेशन सिंथेसिस करता कौन है? इसको देखिए करने में सारा जो रोल है वो सूक्ष्म जीव जीवों का है। तो ये जो प्रोसेस है, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं या माइक्रोब्स जो हैं मिट्टी के अंदर, वो इसको अपघटित करते हैं, न्यू कंपाउंड्स बनाते हैं, सिंथेसिस करते हैं, पॉलीमराइजेशन करते हैं। ये हालांकि केमिस्ट्री की टर्म्स हैं, आप इतना समझिए कि जो हमने ऑर्गेनिक मैटर डाला है, गोबर की खाद डाली, पत्ती डाला, तना, जड़ें, जो भी है फसल की, वो धीरे धीरे सड़ना शुरू होते हैं। और इसको सड़ने का काम कौन करते हैं? माइक्रोब्स, चाहे वो बैक्टीरिया हो, फंगस हो, एक्टिनोमाइसिटीज हो, बहुत सारे सूक्ष्म जीव मिट्टी के अंदर होते हैं, वो धीरे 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 इसको करते हैं और नए नए पदार्थ बनते रहते हैं। तो जो ऑर्गेनिक मैटर की जो प्रॉपर्टी है, जो गुण है, वो ह्यूमस के गुणों से बिल्कुल अलग हो जाते हैं, क्योंकि इसके अंदर के जो पदार्थ हैं वो अलग हो गए। क्यों अलग हो गए? क्योंकि देखिए यहाँ नए पदार्थ बने हैं, सिंथेसिस हुई है, पॉलीमराइजेशन हुआ है, तो बिल्कुल बहुत ही अलग पॉलीसैकेराइड्स बन जाएंगे, बहुत सारी चीजें बन जाती हैं। जैसे मैंने आपको बताया, इनको दो ग्रुप में बांट देते हैं, ह्यूमिक सब्सटेंसेस और नॉन ह्यूमिक सब्सटेंसेस। तो एक बिल्कुल अलग पदार्थ बनते हैं। और ये जब पदार्थ बनता है तो इसकी जो जल धारण क्षमता होती है, पानी को सोखने की क्षमता बहुत ज्यादा होती है, मिट्टी को कणों को बांधने की बहुत अच्छी क्षमता होती है। इसकी सीईसी, कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी, मतलब पोषक तत्वों को रोकने की क्षमता बहुत ज्यादा होती है। मिट्टी के गुणों में बहुत अच्छा परिवर्तन लाता है, चाहे उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज हो, बायोलॉजिकल हो, केमिकल हो। और इसके साथ साथ क्या होता है, जब ये प्रोसेस होता है, इसके साथ साथ जो ऑर्गेनिक मैटर के जो न्यूट्रिएंट्स हैं, जो पोषक तत्व हैं, वो रिलीज होते हैं। तो ये पूरे प्रोसेस में पोषक तत्व रिलीज होते हैं, मिट्टी के अंदर आते हैं, जिनको फसलें ले लेती हैं। तो माइक्रोब्स जब इसका डिकम्पोजिशन करते हैं, सिंथेसिस करते हैं, उसी के साथ साथ इसके जो भी हमने गोबर की खाद डाल रखी है, कुछ भी हमने जो डाला है जैविक पदार्थ, उसके अंदर जो नाइट्रोजन है, phosphorus, potassium, calcium, sulphur, zinc, manganese, iron, जो कोई भी तत्व है वो खुद सारा का सारा मिट्टी के अंदर आता रहता है और उसी को फसलें लेती रहती हैं। अब इसके दो लाभ हमें मिलते हैं। जब ये ऑर्गेनिक मैटर से ह्यूमस बनता है तो एक तो ह्यूमस बन रहा है, उसके बहुत सारे हमें जो लाभ मिलते हैं वो तो मिलते ही हैं, इसके साथ साथ जो न्यूट्रिएंट्स रिलीज हो रहे हैं, जो पोषक तत्व हो रहे हैं, वो भी मिलते हैं। बिना डिकम्पोजिशन हुए न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल सकते। तो जो हमने गोबर की खाद डाल दी है, कोई भी हमने हरी खाद डाल दी है, जब तक वो डिकम्पोज नहीं होगी उससे न्यूट्रिएंट्स नहीं निकलेंगे। हम ये ना समझें कि हमने गोबर की खाद डाल दी, कंपोस्ट डाल दी और पौधे को मिल रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। उसके अंदर सूक्ष्म जीवों की सक्रियता होगी, एक्टिविटी होगी, क्योंकि इसको खाएंगे। ऑर्गेनिक मैटर के अंदर कार्बन होता है जिसको सूक्ष्म जीव खाते हैं, तो इसी को बोलते हैं डिकम्पोजिशन। बहुत सरल साधारण भाषा में इसको कह, कह सकते हैं। और इसी डिकम्पोजिशन के दौरान सारे के सारे पोषक तत्व निकलते हैं। तो जो पोषक तत्व मिट्टी के अंदर आते हैं ऑर्गेनिक मैटर से, वो डिकम्पोजिशन के माध्यम से ही आते हैं। और इसको करने का काम कौन करता है? सूक्ष्म जीव करते हैं। खासतौर से बैक्टीरिया का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है।
अब ये प्रोसेस जो होता है ह्यूमस बनने का धीरे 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 चलता रहता है और हम हर साल डालते रहें, हर फसल में हम ऑर्गेनिक मैटर डालते रहें तो हमारे खेत के अंदर धीरे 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 ह्यूमस बनना शुरू हो जाएगा, जिसके हमें लाभ मिलते हैं। इसके साथ साथ डिकम्पोजिशन होने से बहुत सारे कंपाउंड्स निकलते हैं, ह्यूमिक एसिड्स निकलते हैं, बहुत सारी चीजें निकलती हैं, बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स निकलते हैं जो पौधे की जड़ों को बड़ा हेल्पफुल होते हैं, पौधों की वृद्धि बहुत ज्यादा करते हैं, उसका ये फायदा भी होता है। तो ह्यूमस के तो अपने फायदे हैं ही हैं, इसके साथ न्यूट्रिएंट्स निकल रहे हैं, पौधे को बहुत अच्छे अच्छे तत्व मिल रहे हैं, अलग अलग प्रकार के प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स निकलते हैं जो प्लांट की ग्रोथ को रेगुलेट करते हैं, जिसका पूरा फायदा फसल को मिलता है। अब हमारे खेत में अगर ह्यूमस बढ़ाना है हमको, तो हमको पहली बात तो यह है कि जैविक पदार्थ मिलाने होंगे, बिना जैविक पदार्थ मिलाए ये हो नहीं सकता। दूसरा काम ये होगा कि माइक्रोब्स की एक्टिविटी बहुत अच्छी होनी चाहिए, बिना माइक्रोब्स के ये काम हो नहीं सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि हम जैविक पदार्थ डाल दें और उसके अंदर सूक्ष्म जीवों की सक्रियता बहुत कम हो तो ह्यूमस नहीं बनेगा। इसका मतलब कि अगर वो कंडीशंस हो, वो परिस्थितियां जो सूक्ष्म जीवों की एक्टिविटी को बढ़ाएंगी, उनकी ज्यादा हेल्प करेंगी, उससे ह्यूमस भी ज्यादा बनेगा, डिकम्पोजिशन ज्यादा होगा, न्यूट्रिएंट्स भी ज्यादा निकलेंगे, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स जो बन रहे हैं इसके माध्यम से वो भी ज्यादा निकलेंगे और ह्यूमस भी अच्छा बनेगा। तो वो कंडीशंस अगर हमारे खेत में होती हैं तो देखिए जो सबसे अच्छा है नमी होनी चाहिए। जो हमने जैविक पदार्थ डाला उसको डिकम्पोजिशन के समय नमी होनी चाहिए। सूखे खेत में डिकम्पोजिशन बहुत कम होता है या कह सकते हैं हो ही नहीं सकता या बहुत कम होता है, क्योंकि सूक्ष्म जीव भी बहुत हल्के पड़े रहते हैं, अपना काम नहीं कर पाते। तो नमी अच्छी होनी चाहिए। टेम्परेचर ना बहुत ज़्यादा होना चाहिए ना बहुत कम होना चाहिए। जैसे जाड़े हो जाए, दिसंबर जनवरी में बहुत ठंड हो जाती है, मिट्टी ठंडी रहती है, तो वहाँ भी माइक्रोब्स बहुत अच्छा काम नहीं कर पाते। बहुत गर्म हो जाए, 45-50 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान हो जाए तो भी सूक्ष्म जीव अच्छा काम नहीं कर पाते। 30-35 डिग्री सेंटीग्रेड, 25, 30, 35 ये अच्छा तापमान होता है जिसपे कि सूक्ष्म जीव अच्छा काम करते हैं और ह्यूमस अच्छा बनता है। तो नमी का होना बहुत महत्वपूर्ण है और तापमान का होना जिसपे सूक्ष्म जीव अपना काम करते हैं। इसके साथ साथ जो अधिकांश सूक्ष्म जीव होते हैं उनको ऑक्सीजन की जरूरत होती है, एरोबिक होते हैं। हालांकि बहुत सारे सूक्ष्म जीव बिना ऑक्सीजन के काम करते हैं, उनको एनारोबिक बोलते हैं, लेकिन जो मोस्ट ऑफ the जो माइक्रोब्स हैं जो इन्वॉल्व हैं इसके डिकम्पोजिशन में, उनको ऑक्सीजन चाहिए। तो अगर मिट्टी के अंदर ऑक्सीजन जा रही है, मतलब हल्की हल्की अगर उसकी जुताई हो रही है, बहुत ज्यादा नहीं, अगर हल्की हल्की जुताई हो रही है, हम गुड़ाई कर रहे हैं या खेत हम अच्छा तैयार कर रहे हैं, उसके अंदर ऑक्सीजन जा रही है, तो इनकी सक्रियता बहुत अच्छी हो जाती है और ये डिकम्पोजिशन तेज होने लगता है और ह्यूमस भी अच्छा बनता है। लेकिन आपको बहुत ज्यादा अगर जुताई करेंगे तो जितना डिकम्पोजिशन अगर फास्ट हो जाएगा तो ये जो न्यूट्रिएंट्स निकलते हैं इनका नुकसान हो जाएगा, गैस बन सकते हैं या पानी के साथ बह करके नीचे जा सकते हैं। तो डिकम्पोजिशन का एक रेट होना चाहिए, बहुत अच्छे रेट्स होना चाहिए, ना बहुत तेज हो ना बहुत हल्का हो। बहुत तेज डिकम्पोजिशन हो जाता है, उसका पोषक तत्व पौधों को नहीं मिल पाते, पानी के साथ बह के चले जाते हैं। नाइट्रोजन तो खासतौर से गैस बन के उड़ जाती है, पानी के साथ नीचे चली जाती है। तो अगर हम ये जैविक पदार्थ डाल रहे हैं और सूक्ष्म जीवों की सक्रियता अच्छी है तो ये प्रोसेस धीरे धीरे होगा और आपके खेत के अंदर ह्यूमस बढ़ेगा। और एक बार जब ह्यूमस बन जाता है तो वो धीरे धीरे ही खत्म होता है। ऐसा नहीं होता कि ह्यूमस बहुत जल्दी बनेगा बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। ह्यूमस धीरे धीरे बनता है और धीरे धीरे ही खत्म होता है। तो हमारे जो खेत की जो असली ताकत है वो है ह्यूमस, और ह्यूमस तभी बनेगा जब आप उसके अंदर जैविक पदार्थ लगातार डालेंगे और उसके साथ साथ सूक्ष्म जीवों की सक्रियता भी बनी रहे। तो ये जैसे मैंने आपको तीन चार कंडीशन बताई जिसमें सूक्ष्म जीव अच्छा काम करते हैं, अगर ये कंडीशन आप खेत के अंदर बना के रखते हैं तो ह्यूमस बनेगा। इसके साथ साथ देखिए जो अगला फैक्टर है जो सूक्ष्म जीवों के लिए वो है सॉइल पीएच। हमारी मिट्टी की पीएच कैसी है? जैसे मैंने अभी नमी बताई, नमी पर्याप्त होनी चाहिए, ऑक्सीजन मिलनी चाहिए, तापमान 25, 30, 35 डिग्री सेंटीग्रेड अच्छा होता है। इसी तरह से सॉइल की पीएच है, अगर अम्लीय या क्षारीय होगी तो ये सूक्ष्म जीव उतना अच्छा काम नहीं करते। तो पीएच अगर सेवन के आसपास है, मतलब 6.5 से 7.5 के बीच में है, तो ये सूक्ष्म जीव बहुत अच्छा काम करेंगे। अगर पीएच 8, 8.5 जा रही है तो इनकी सक्रियता कम हो जाती है। अम्लीय हो जाए, पीएच 6 हो जाए, साढ़े चार हो जाए, 5 हो जाए, तो इनकी सक्रियता कम हो जाती है। तो ह्यूमस भी धीरे धीरे बनता है, डिकम्पोजिशन भी स्लो होता है। तो हमें अपनी मिट्टी को सुधारना भी बहुत जरूरी है, ना उसके अंदर लवणता हो ना उसके अंदर अम्लता हो, दोनों को सुधारना बहुत जरूरी है, तभी हम अपने खेत की उर्वरता को बढ़ा सकते हैं। होता यह है कि पीएच तो बहुत ज्यादा रहती है, आठ साढ़े आठ रहती है और हम ऑर्गेनिक मैटर डाले जा रहे हैं, उतना लाभ नहीं मिल पाता। यही कारण होता है कि खाद भी अपना अच्छा काम नहीं कर पाती। कोई भी हम खाद उर्वरक डालें वो तभी अच्छा काम करती है, उनके अच्छे रिजल्ट सही मिलते हैं जब पीएच 6.5 से 7.5 हो, क्योंकि खाद को घोलने का काम भी बहुत सारी खादें जो घुलती हैं वो सूक्ष्म जीवों की सहायता से ही होती हैं। खासतौर से नाइट्रोजन वाला है या सल्फर का है, आयरन का है, मैंगनीज का है, इसमें बहुत सारे सूक्ष्म जीव इन्वॉल्व रहते हैं। तो आपको अपने खेतों की उर्वरता बढ़ानी है तो ह्यूमस को बढ़ाना ही होगा, उसके बिना हम उर्वरता को नहीं बढ़ा सक-, बढ़ा सकते। तो उसके लिए अच्छा उपाय यह है कि आपके पास जो भी जैविक पदार्थ उपलब्ध हो उसको खेत में डालें, सूक्ष्म जीवों की सक्रियता को बढ़ाने का प्रयास करें और खेत की उर्वरता को मेंटेन रखें, फर्टिलिटी को, भूमि का क्षरण रोकें, जो मिट्टी हमारे खेत से बाहर बह के जाती है उसको रोकें, अपरदन रोकें, तो हमारे खेत की उर्वरता बनी रहेगी, ह्यूमस भी अच्छा बना रहेगा। इसी प्रकार के लेक्चर्स को देखने के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट देखिए और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।